हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का अड्डा 24x7 UPSC चैनल पर। दोस्तों अड्डा 24x7 UPSC चैनल के साथ आप आप जुड़ चुके हैं और मैं शुभम सरधालिया करंट इवेंट से एक और न्यूज़ आर्टिकल लेकर के आ चुका हूं। दोस्तों अगर आप इस वीडियो सीरीज को फॉलो करते हैं तो आप जानते होंगे कि न्यूज़ के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट चीजें होती है वो लेकर के मैं आपके साथ में जुड़ता हूं। दोस्तों आपके लिए हमने स्पेशलाइज्ड वीडियोज जो है वो यहाँ पर आपके लिए मौजूद है। अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल अड्डा 24x7 UPSC पे जाकर के करंट वीडियोज का आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा, जहां पर डे टू डे बेसिस पे जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल्स रहते हैं वो हम आपके लिए लेकर के आते हैं। दोस्तों इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज जिस विषय पे मैं बात करने वाला हूं वो है eye in the sky advanced geo imaging satellite. तो भैया जी एक geo imaging satellite G sat G I S A T जो है वो जल्द ही लॉन्च होने वाला है भारत की ओर से। India to launch advanced geo imaging satellite जिसका नाम होगा GISAT 1। इस विषय पे हम लोग जो है वो बात करने वाले हैं। भैया क्या है ये GISAT 1, एक एक करके इसके हर पहलू को हम यहां पे समझने वाले हैं। दोस्तों GISAT 1, अगर मैं सबसे पहले नाम के ऊपर जाऊं, जी सैट, जी का मतलब है जियो, आई का मतलब है इमेजिंग, सैट का मतलब है satellite, geo imaging satellite. थोड़ा सा एक्सपेंड करके हमने इसका नाम जो है, इसका मतलब जो है समझना है। Geo imaging satellite, जियो यानी के अर्थ, इमेज यानी के तस्वीर और satellite यानी के उपग्रह। पृथ्वी की तस्वीर लेने वाला उपग्रह, ऐसा उपग्रह जो अर्थ की डिटेल्ड इमेजिंग कर सकता था, वो एक लॉन्च होने जा रहा है बहुत ही जल्द भारत की ओर से। इसका नाम होगा GISAT 1। ठीक है जी, इसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों यहां पे लिखा गया है आई इन द स्काई, यानी कि ये इतना सटीक तरीके से काम करेगा कि मानो आसमान में बैठ करके कोई सीमाओं की, देश की निगरानी कर रहा है, किसी की आंखें वहां पे मौजूद है। वो सुना है ना, एक आता था काफी समय पहले कि इस देश की सरहद को कोई छू नहीं सकता, जिस देश की सरहद की निगहबान है आंखें। तो भैया ऐसा ही एक आई जो है उसकी तरह ये satellite काम करेगा, आसमान के अंदर बैठ करके पूरे देश की जो है वो इमेजिंग का काम इस satellite के थ्रू जो है वो किया जाएगा। India will finally launch its most advanced geo imaging satellite GSAT-1। Geo imaging, geo यानी कि अर्थ, इमेज यानी कि तस्वीर, पृथ्वी की तस्वीर खींच करके लाने वाला उपग्रह, which will allow better monitoring of the subcontinent including its borders with Pakistan and China. तो भैया जी सबसे ज्यादा जिसको हम कहते हैं हॉस्टाइल नेबर्स हमारे पाकिस्तान और चीन है, सात देशों के साथ जिनके साथ भारत की सीमा सटी हुई है, उसमें से पाकिस्तान और चीन के साथ में हमारे संबंध जो है वो कुछ खास नहीं है, जिस वजह से उस बॉर्डर की, उस सीमाओं की निगरानी जो है वो ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। तो भैया जी बॉर्डर की निगरानी के लिए, स्पेशली पाकिस्तान और चाइना के साथ के बॉर्डर की निगरानी के लिए ये satellite जो है स्पेशली बनाया जाएगा। ये दिन में चार से पांच बार निगरानी जो है वो करेगा इन सीमाओं की। The satellite will be launched on August twelve, बारह अगस्त को ये satellite जो है वो लॉन्च किया जाएगा और श्रीहरिकोटा आइलैंड से इसको जो है वो लॉन्च किया जाएगा। इसरो का GSLV F ten, GSLV geo synchronous satellite launch vehicle, अगर आपको जानकारी नहीं है तो भैया जी satellite launch व्हीकल जिसको प्रक्षेपण यान भी कहा जाता है, ये एक ऐसा वाहन है, एक ऐसा रॉकेट है जिसके ऊपर बैठ करके satellite जो है वो आसमान में जाता है। दोस्तों ऐसा समझ लीजिए कि जिस तरीके से एक जगह दूसरे दूसरी जगह जाने के लिए हमको गाड़ी का, कार का इस्तेमाल करना होता है, उसी तरीके से satellite को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए हम जिस कार का, जिस वाहन का, जिस गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं उसको satellite लॉन्च व्हीकल या प्रक्षेपण यान के नाम से जाना जाता है। ठीक है जी, तो G S L V geo stationary satellite launch vehicle, GSLV का क्या मतलब है? Geo stationary satellite launch vehicle. दोस्तों जियो, अगेन जियो का मतलब है अर्थ, और स्टेशनरी क्या होता है? स्टेशनरी का मतलब होता है स्थिर। तो भैया जी ये ऐसी जगह पर, ऐसे ऑर्बिट पर जाकर के इस satellite को सेट करने वाला है कि पृथ्वी पर देखने से, पृथ्वी से देखने पर ये जो है हमको स्थिर स्टेशनरी दिखाई देगा। वो कैसे होता है दोस्तों? दोस्तों मैं हमेशा एक एग्जांपल देता हूं, आप एक ट्रेन में ट्रैवल कर रहे थे या आप एक बस में ट्रैवल कर रहे थे, आपके बिल्कुल साथ एक दूसरी बस भी मौजूद है। जिस डायरेक्शन में, जिस स्पीड में आपकी बस जा रही है, उसी डायरेक्शन, उसी स्पीड में ये दूसरी बस भी जो है वो चल रही है। इस वजह से जितनी बार आप अपनी बस की खिड़की से बाहर इसकी तरफ देखेंगे, आपको वही सेम बस सेम डायरेक्शन में सेम स्पीड से चलती हुई नजर आएगी। आपको ऐसा लगेगा कि भैया ये बसेस चल नहीं रही हैं, रुकी हुई हैं, जहां मैं खड़ा हूं मेरे बाजू वाली बस भी जो है वो वहीं खड़ी है। तो जब दो चीजें सेम स्पीड में सेम डायरेक्शन में चल रही होती है तो ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों चीजें जो है वो बराबर है, रुकी हुई हैं। यही सेम कंसेप्ट जो है वो यहां पर लगेगा दोस्तों। जैसे ही जीएसएलवी जियो सिंक्रोनस या जियो स्टेशनरी लॉन्च व्हीकल जो है इस satellite को ऐसी जगह पहुंचा देगा जहां पर ये अर्थ के ऊपर, अर्थ के साथ साथ में घूमने वाली है। मतलब अर्थ के ऊपर मान लीजिए यहां पर इंडिया है दोस्तों, ये satellite क्योंकि इंडिया की अपनी सिक्योरिटी के लिए है, इंडिया की इमेजिंग के लिए है, it has to be geo stationary. अगर जियो स्टेशनरी नहीं होगी तो क्या नुकसान होगा भैया जी? अर्थ के ऊपर मान लीजिए अभी इंडिया जो है वो यहां पर है, ये इंडिया है, ठीक है जी, ये satellite कहीं यहां पर था, अर्थ रोटेट कर रही है, थोड़ी देर में क्या होगा भैया, थोड़ी देर में ये अर्थ जो है रोटेशन करती हुई दूसरी पोजीशन पे चली जाएगी। और मान लीजिए इंडिया जो है वो यहां पहुंच गया, satellite अगर यहां का यहां रह गया तो भैया जी क्या अब ये इंडिया को मॉनिटर कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। इस वजह से हमने इसको स्टेशनरी ऑर्बिट में सेट करना है कि जैसे जैसे अर्थ घूमे, अगर इंडिया यहां पहुंचा satellite यहां थी, इंडिया रोटेट करता हुआ यहां पहुंचा satellite यहां थी, इंडिया रोटेट करता हुआ यहां पहुंचा satellite यहां थी। इस वजह से क्या होगा भैया, हम जब भी अपने घर से अगर हमको ये satellite नजर आती है, हम जब भी ऊपर की ओर देखेंगे ये satellite हमको बिल्कुल सटीक उसी जगह पर नजर आएगी। ऐसा लगेगा कि ये satellite चल ही नहीं रही है, satellite रुकी हुई है। इस वजह से इसको जियो सिंक स्टेशनरी लॉन्च व्हीकल की मदद से पहुंचाया जाएगा, सो that ये हमारी satellite को ऐसी जगह पे स्थिर कर दे जहां से वो अर्थ के सिंक्रोनाइजेशन में आ जाए कि ऐसा प्रतीत हो ये रुकी हुई है, जिससे वो एवरी टाइम अर्थ के ऊपर, स्पेशली इंडिया के ऊपर इमेजिंग जो है वो ले सकेगी। इसको एक कोड नेम के नाम से जाना गया है EOS-3। एग्जाम में सवाल आ सकता है, term EOS-3 was seen in news is, is related to. EOS-3 term news में देखा गया, बताओ किससे संबंध रखता है? तो हमको याद रखना है कि किससे संबंध रखता है भैया, ये संबंध रखता है geo imaging satellite GSAT-1 से, जो रिसेंटली कुछ ही दिनों में लॉन्च जो है वो होने वाला है। This will be India's first launch of primary satellite this year. मुख्य रूप से 2021 में भारत का ये पहला अंतरिक्ष के अंदर या satellite में हम उपग्रह का लॉन्च जो है ये होने वाला है। सबसे पहला है 2021 का प्रक्षेपण जो है वो ये होने वाला है। ठीक है जी। Once placed at 36,000 kilometre above the earth in geostationary orbit. क्या होता है ऑर्बिट? ऑर्बिट एक इमेजिनरी पाथ है जिसके ऊपर स्पेस के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट मूव करता है। इस satellite को हम कौन से ऑर्बिट में रखेंगे? जियो स्टेशनरी, ऐसी जगह पे जहां पर अर्थ से देखने पे ये स्थिर नजर आए, ये एक जगह पे स्थिर स्टेशनरी नजर आए। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जैसे जैसे अर्थ घूमेगी ये satellite भी वैसे वैसे बराबर उसके घूमती जाएगी, तभी जो है ये सटीक हिंदुस्तान की इमेजिंग जो है वो ले पाएगी। ठीक है जी। The advanced eye in the sky can be can constantly monitor areas of interest. The satellite will look stationary. जब भी हम हिंदुस्तान से देखेंगे, क्योंकि ये satellite को सिर्फ इंडिया को मॉनिटर करने के लिए भेजा जाएगा, ये हमेशा इंडिया के ऊपर होगी, जिस वजह से हमको हमेशा स्थिर जो है वो नजर आएगी। And it will give a real time information about the large area. EOS-3 will also enable quick monitoring of natural disasters and other events. EOS-3 जो है वो सिक्योरिटी, बॉर्डर सिक्योरिटी के साथ साथ में नेचुरल डिजास्टर्स, कोई प्राकृतिक आपदा आ रही है, कहीं पे तूफान आ रहा है, इन सब की मॉनिटरिंग में भी जो है वो बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। यानी कि एक एडवांस्ड लेवल satellite होगी जिसका नाम क्या है? GSAT-1 geo imaging satellite. इसको कोड नेम दिया गया है क्या?
EOS-3 ये जो है रिसेंटली लॉन्च किया गया, किया जाने वाला है। आई इन द स्काई इसके लिए जो है वो टर्म इस्तेमाल किया जा रहा है। ये है दोस्तों ये पूरा का पूरा आर्टिकल। आई होप हमको ये आर्टिकल जो है वो समझ में आया होगा। दोस्तों कुछ भी न्यूज़ के अंदर इंपॉर्टेंट होता है वो हम आपके लिए लेकर के आते हैं। हमारे चैनल अड्डा 24x7 UPSC के करंट इश्यूज की प्लेलिस्ट में आपको इस तरीके के सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस जो है वो मिल जाएंगे। दोस्तों आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो अड्डा 24x7 UPSC चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये चैनल आपको यूपीएससी और स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन में बेहतरीन कोर्सेज जो है वो प्रोवाइड कराता है। आई होप दोस्तों हमको ये चीजें जो है वो क्लियर हो गई होंगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।